हूथी पर हुए जबरदस हमले पर अमेरिका और ब्रिटेन को सीधी सीधी चेतावमी दी है इरान और हूथी ने मिलकर एलान कर दिया कि इस हमले के बाद से अब लाल सागर में दुश्मनों के सभी जहाजों पर भयंकर हमले शुरू होने जा रहे हैं खूदी पर खूदी हमले अमेरिका ब्रिटेन का बदला शुरू इस वक्त पूरे मिडलीस्क से लेकर मध्यपूरू एशिया तक जबरदस्त हमले हो रहे हैं मिडल इस्ट में इसरेल हमास को लगभग सौ दिनों से मिटाने की कोशिश कर रहा है लेकिन हमास अभी भी इसरेली सैनेकों को निशाना बनाया जा रहा है इधर मध्यपूरो एशियाई देश की यमन में मौजूद हो थी विद्रोहियों ने पिछले 40 दिनों के अंदर ऐसा घदर काटा हुआ है कि अमेरिका और इसरेल समेथ 15 देश होथी के हमलों से काप रहे है यमन से घजादर कांपे 15 देश लाल सागर में यमन के हूथी लड़ा के ना सिर्फ अमेरिका और इसरेल के कार्गो पर मिसायों और प्रोंच से हमले कर रहे है बलकि इसरेल और अमेरिका का साथ देने वाले 13 देशों के मालवाहत जहाजों को निशाना बनाया जा रहा है उन्हें पकड़ा जा रहा है अमेरिका और ब्रेटन ने यमन में घुषकर हूथी लड़ा कार्गो शिपने लाल सागर में खौव से जाना बंद कर दिया है अमेरिकी मीडिया के दावों के मुताबिक हूथी पर अमेरिका और ब्रिटन ने मिलकर मिसाइलों और लड़ाको विमानों से हमले किया है। युद्धक विमानों ने बड़े पैमाने पर हमले किये हैं। दावों के मुताबिक अमेरिका और ब्रिटन के हमले में हूथी के कम से कम पांच लोग मारे गए हैं। जब कि 6 से ज़्यादा लोग घायल हुए है। लाल सागर में हूथियों द्वारा मालवाहक जहाजों पर किये जा रहे अब हूथपुर्व हमलों का सीधा जवाब है। इतिहास में पहली बार जहाजों पर हमलों में एंटिशिप वैलेस्टिक मिसालों का इस्तिमाल हो रहा है। हूथियों के हमलों के जलते लाल सागर से गुजरने वाले 2000 जहासों अपना रास्ता बदलना पड़ा है। बाइडन ने आगी कहा है कि लोगों और शिपिंग गूट वो बचाने के मैं और कड़े आदेश देने से पीछे नहीं प्रोका। अमेरिका और योके के हमलों के बाद हूथियों ने भी जंग का एलांग करते हुए जवाबी हमले शुरू कर दिये हैं। हूथी और विदेश मंतरी हुसान अल-एजी ने कहा है कि यमन पर हमला करने वाले अमेरिका और ब्रिटन को गंभीर पर राम भुगतने होंगे। हूथी वे द्रोहियों के कमांडर ने साफ कहा है कि अमेरिकी और यूके की सेना ने बड़े पैमाने पर आक्रामक हमला किया है जिसका हम मूतोड जवाब देंगे। रद अकबर मिन दालिक वाख्थर मिन दालिक अब आप ये भी जान लीजिए कि हूथी कहां कहां हमले कर रहा है और कैसे कर रहा है मेरे पीछे की इस बोलती तस्वीर को आप बेहत बारीकी और गौर के साथ देखें क्योंकि इसका पूरा कच्छा चिट्था हम तफसील से आपके सामने रखने जा रहे हैं दरसल लाल सागर ये लाल सागर है जिससे समझना जरूरी है क्योंकि इस पर ड्रोन हमले किस तरह से हो रहे हैं वो आपको बताते हैं हुती इस वक्त अमारिका और इस्वेल समेट 15 देशों के माल वाहक जहाज यानी कार्गो शिप कार्गो शिप कौन सी टार्गिट कार्गो शिप जो आपको इस वक्त जिलते हुए नजर आ रहे हूंगे इस पर जबरदस खौफनाख हमले तो ये है कि शिया संगठन चरम पंथी संगठन हूती कारगो जहाजों पर एंटे शिप बैलेस्टिक मिसाल से ताबर तोड़ हमले देखे किस तरह से किये जा रहे हैं जिसकी वज़ा से अमेरिका बिटेन समेत 15 देशों के जहाजों को भारी नुकसान हुआ है यानि कि टारगेट में है ये कारगो शिप और इसमें 15 देश शामल हो चुके हैं जिनें ये नुकसान यहाँ पर उठाना पड़ा हूती ड्रोन से भी जहाजों पर हमले पर हमले यहाँ पर किये जा रहे हैं इस बीच अमैरिका को जो दावा है यहां पर समझ लेना जरूरी हो जाता है या पूरी अधन की खाड़ी है क्योंकि धीरे धीरे आपको बता रहे हैं कि किस तरह से ड्रोन अटैक कारगो शिप पर तारगेट करके किये जा रहे है इस बीच अमेरिका का दावा यह है कि हूथी को ये ड्रोन इरान दे रहा है यानि कहीं और से नहीं बलकि इरान से उसके पास पहुँच रहे हैं जानकारी ये भी दे दे कि शिया देश इरान हूथी के शिया लड़ाकों को अमेरिका और इसरेल पर खौफनाक हमला करने के लिए जम कर हतियार दे रहा है और हूथी सबसे ज्यादा हमले लाल सागर में कर रहा है यानि कि लाल सागर में इसके हमले सबसे ज्यादा खौफनाक हो रहे हैं जहां भारी नुकसान भी बहो रहा है जहां से दुनिया के 20 से ज्यादा देशों के कार्गो शिप गुजरते हैं और इसके लावा अरब सागर में भी हुथी ने अपने खौफनाक हमले जो है वो और भी ज्यादा तेज कर दी है Target Cargo Ship जो है जलकर खाक यहां पर हो रही है जिससे यह जो इलाका है वो जंगी इलाके में तबदील होता जा रहा है बदलता जा रहा है जो इन तीन तस्वीरों के जरीए आपको समझ आ रहा होगा यानि कि drone attack, Target Cargo Ship और यहां पर भी देखिए टार्गेट कार्गो शिप की बाथ हम कर रहे हैं